how to fix gmail not working problem तो दोस्तों यह दिए आपके mobile में भी आपका gmail account जो है gmail app जो है वो open नहीं होता है आपका काम नहीं कर रहा है unfortunately stop या फिर आपका जितना भी problem है आपका gmail app से regarding उसे आप कैसे fix कर सकते है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रही हो साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा दीजिगा इस वीडियो के अंतक जो है आप भी अपना gmail account में जितना भी problem आप face कर रहे हो से कैसे आप fix कर सकते है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रह आउन आपको play store में जाके आपको search करके आपको update कर लेना है यह अपडेट मांग रहा है तो update आपको कर लेना है ठीक है तो यह update करने के बाद में दोस्तों second option जो है दोस्तों आपको क्या करना है आपको जाना है settings पे उसके बाद में आपको यहां पर ढूनना है app management या फिर installed apps क नाम से मिलेगा यह पिर application manager की नाम से मिलेगा basically आपको application प्याइब आना है उसके बाद में दोस्तों यहां पे आपको क्या करना है आपको gmail app ढूनना है ठीक है यहाँ ओल application सेलेक कर लिजे उसके बाद में यहां पे gmail आपको ढूनना है चलिए हम ढून लेते है जी यहाँ पे जी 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 मेल यहाँ पे आ चुका है जी मेल के ऊपर आपको क्लिक करना है उसके बाद में सबसे बेले दोस्तों आपको यहाँ पे फॉर्स स्टॉप पे क्लिक करना है ठीक है इसे force stop कर दीजिए और back जाईए और यहाँ पर storage usage में जाकि clear data कर दीजिए इसे यहाँ पर clear data में आपको click कर देना है उसके बाद में आपको back आना है और यहाँ पर permission पर जाना है और यह सारा permission आपको allow करना है उसके बाद में आपको manage notification पर जाके यह आपको allow रखना है ठीक है इसे आपको allow रखना है तो यह करने के बाद में दोस्तों आपको क्या करने मुबाल को एक बाद रिस्टर्ट करना है और आपका app जो ही Gmail app आपको खोल लेना है आपका problem solve हो जाएगा लास्ट सेटिंग आपको एक बार अपनी मुबाल में software update भी चेक कर लेना है कभी-कभी software update आने के वज़े से भी हमारा Gmail account में बहुत सारा problem आ सकता है ठीक है तो update चेक कर लिजए update आया तो update आप कर सकते हो तो दोस्तों यह सारा solution था यह दि दोस्तों आपका फिर भी काम नहीं कर आता है तो कभी-कभी technical issue या server down होने के वज़े से आपको problem आ सकता है ठीक है तो उमिद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयागा thanks for watching